हेलो my YouTube family, जय माता दी, राधे राधे। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छी होंगी। Laxmi ki duniya में आप लोगों का स्वागत है। तो यहाँ मैं आ गई थी किचन में। अभी शाम के बज रहे होंगे चार या पाँच बज रहे होंगे, टाइम नहीं देखे हैं। hb आ गए थे ड्यूटी से, तो बना रहे थे चाय और ब्रेड सेक रहे थे, तो थोड़ा थोड़ा घी लगा के सेक रहे थे। और यहाँ मैं ब्रेड सेक लूँगी एक साइड। hb आ गए थे किचन में वो भी, तो और गर्मी बहुत था आज, बहुत ज़्यादा गर्मी थी, तो वो भी आ गए थे किचन में। तो चाय उबाल फेंकने वाला था तो वो सही करने लगे थे। मैं एक साइड सेक रही हूँ ब्रेड और थोड़ी थोड़ी मेरी तबीयत भी ख़राब थी, तो वो आ गए थे हेल्प के लिए। और फिर उसके बाद में अभी मतलब जब बच्चे सब खेल रहे हैं बाहर, तो बच्चे भी नहीं। और यहाँ पति परमेश्वर चाय में डाल रहे हैं अदरक, देख सकते हो आप सब। तो ऐसे अगर हेल्प करते हैं ना तो बड़ा अच्छा लगता है। और वो मतलब अक्सर कुछ बनाओ ना तो हेल्प कर देते हैं, अगर उनका मन है तो। नहीं मन है तो खुद पानी भी नहीं पियेंगे, ऐसा भी है, पानी भी लेके आओ। और अगर म-, उनका मन है तो मतलब कर लेंगे ऐसा। और यहाँ खुद ब्रेड सेकने लगे थे, तो हम बोल रहे थे तुम चाय छान दो तब तक मैं ब्रेड सेक लूँगा। तो यहाँ वो ब्रेड सेक रहे थे, देख सकते हो कैसे सेक रहे हैं उलट पलट के। और फिर आप लोग ऐसे ब्लॉग में बने रहिएगा और मेरा ब्लॉग कैसा लगता है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ब्रेड चाय आप सभी आके खा लीजिए। और यहाँ चाय के बर्तन पूरे साफ़ हो गए थे। और यहाँ थोड़ा बर्तन सुबह का भी रखा था, सेट नहीं किए थे, मैं वो भी सेट कर दूँगी। और चाय के पूरे बर्तन धुल गए थे, वो भी मैं सेट कर दूँगी जल्दी जल्दी से, फिर खाना बनाऊँगी, क्योंकि मतलब अभी तो ज़्यादा शाम नहीं हुआ है। देख सकते हो आप सब, बाहर भी दिख रहा है, ज़्यादा शाम नहीं हुआ है। और बर्तन पूरा सेट रहेगा तो अच्छा भी रहता है, नहीं तो फिर अगर मतलब कभी-कभी ऐसा हो जाता ना, जूठे हाथ से छू लो तो पूरा बर्तन जूठा हो जाता है और फिर भोग भी लगाना रहता है, तो जूठे बर्तन में भोग नहीं लगाना चाहिए। और यहाँ बच्चों का टिफ़िन भी धुल के रख दिए थे। और मानस तो जल्दी कभी अपना टिफ़िन निकालता नहीं है, मयंक तो चलो निकाल देता है, तो किसी किसी दिन मैं भूल जाती हूँ ना, तो मानस का टिफ़िन सुबह धुलना पड़ता है। अ, वो जल्दी नहीं निकालता है, वो होमवर्क अपना कंप्लीट कर लेगा लेकिन टिफ़िन नहीं निकालेगा। आज पता नहीं कैसे निकाल दिया था। तो मैं यहाँ बाहर चली गई थी, कुछ काम था, तो बाहर का नज़ारा भी देख सकते हो आप सब, फूल कितना प्यारा लग रहा था, यहीं से दिख रहा था। और फिर उसके बाद <laughs> वो बाद में मैं बनाने लगी थी, खाना हो गया था शाम। तो यहाँ मैं एक साइड दाल और चावल बना रही हूँ। सुबह मैं दाल नहीं बनाई थी, आज छोला बना लिए थे, तो दाल नहीं बनाए थे। तो बिना दाल के तो खाना नहीं है पति परमेश्वर को, क्यों ना शाम हो लेकिन दाल बनाना है तो बनाना है, अगर सुबह नहीं बना है तो शाम को बनाना पड़ेगा।
तो आज ऐसे मतलब मम्मी चल, मम्मी बोली कि छोले ही बना लो, दाल ना बनाओ। तो दाल नहीं बनाए थे तो आज शाम को बना रहे हैं दाल और फिर बनाऊँगी मैं सिर्फ़ आलू भुजिया, मिर्च, मिर्चा और जीरा और थोड़ी सी मेथी ऐड करके मैं बनाऊँगी। मसाले नहीं ऐड करूँगी। कभी कभी मन ऐसा भी रहता है ना कि मसाले खाने का मन नहीं करता है, सिर्फ़ सादा सादा खा लो तब भी अच्छा लगता है। और फिर दाल भी मतलब इसी टाइम बनाए हैं तो आलू भुजिया बहुत अच्छा लगता है, दाल चावल आलू भुजिया। वैसे मुझे तो ना दाल ज़्यादा नहीं पसंद है, लेकिन फिर भी फैमिली मेम्बर को पसंद है सभी लोगों को तो चलो मुझे भी पसंद है। उन लोगों के लिए कुछ भी करना पड़े तो भी मतलब अच्छा लगता है ऐसे कि हाँ अगर वो सुकून से खा लें, अगर फैमिली में कोई भी है अगर अच्छे से खा लें तो अच्छा रहता है, सुकून मिलता है थोड़ा। और यहाँ मैं आलू भुजिया बना लूँगी तो आलू भुजिया किन किन लोगों को पसंद है वो लोग कमेंट करके ज़रूर बताएँ। मुझे और मेरे बच्चों को कुछ ज़्यादा ही पसंद है आलू भुजिया। और किन किन लोगों को पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हरी चूड़ियाँ मैं मतलब कई दिन पहले ही पहन ली हूँ। और ये मैं थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड कर दूँगी और सब्ज़ी बन के रेडी हो गया था, बस थोड़ा थोड़ा सा बाकी था। तो मैं सोची चलो कसूरी मेथी भी ऐड कर दिया जाए थोड़ा सा। और ये आलू भुजिया ना अगर चाय के साथ में खाओ तब भी बड़ा अच्छा लगता है। आलू भुजिया और चाय बहुत प्यारा लगता है, मुझे तो अच्छा लगता है। और फिर मैं जल्दी जल्दी से यहाँ अभी मानस को खाना देना है क्योंकि वो ज़िद कर रहा था। आलू भुजिया के चक्कर में खाना नहीं दिए थे उसको क्योंकि उसे भी बहुत पसंद है। थोड़ा मैं दाल भी, दाल में भी छौंक लगा दूँगी। तो कढ़ाई में ही सब्ज़ी बनाए थे तो हम सोचे चलो कढ़ाई में ही छौंक लगा दिया जाए। इस टाइम टमाटर तो है नहीं कि टमाटर डाल के फ्राई किया जाएगा। सिर्फ़ जीरा और मिर्ची से दोनों चीज़ें ऐड करके सिर्फ़ तड़का दे दिए हैं। तो यहाँ मैं दाल भी खाली कर लूँगी और अभी मानस मेरा सोने वाला था क्योंकि मतलब सुबह भी उसको जल्दी उठना रहता है ना तो बेचारे की नींद नहीं पूरी होती है। और इस टाइम जब सो जाता है थोड़ा जल्दी तो ठीक भी रहता है सुबह उठने में। सो जाएगा तब भी उठने में उतना ही प्रॉब्लम मतलब उतना ही रोता है तो इसीलिए मैं उसको खाना दे दूँगी और थोड़ा सा hb को चाय भी दे दूँगी, वो दोबारा बोले थे पीने के लिए तो थोड़ा सा ही बनाए थे उनके लिए तो मैं उनको दोबारा चाय दे दूँगी। और खाना बन गया था, सिर्फ़ दाल चावल सब्ज़ी बनाए हैं, आज मैं रोटी नहीं बनाई हूँ तो चल रही हूँ मैं मानस को खिलाऊँगी। उसका ज़िद है कि मतलब <laughs> जल्दी से खाएगा भी नहीं, सो जाएगा, बोल रहा था मैं खाऊँगा भी नहीं, सो जाऊँगा। तो जल्दी जल्दी से दे दें उसको, नहीं तो फिर सो गया ना तो फिर उठने वाला नहीं है। मेरे बच्चे अगर एक बार सो गए ना तो फिर समझ लो दोबारा उनको खाना नहीं खाना है। तो इसलिए सोने से पहले दे देते हैं। अब यहाँ आ गए थे मानस को खिलाने और इस भी जा रहे थे कहीं कहीं शायद जा रहे थे।
याद नहीं है कहीं जा रहे थे, बस बोल मानस बोल रहा था कि पापा पंखा लगा दो फिर चले जाओ, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी और यहाँ मयंक भी आ गया था तो मयंक तो अभी इतना जल्दी खाता नहीं है, सब लोगों के साथ में ही खाता है और सोता भी बहुत लेट में है। तो मैं यहाँ जल्दी जल्दी से किचन भी साफ़ कर लूँगी, क्योंकि मतलब काम इस टाइम में ना इतनी गर्मी है, जितना जल्दी ख़त्म हो जाए उतना सुकून रहता है। किसी तरीके से काम ख़त्म करके और नहा लो ना तो समझ लो मतलब एक बहुत बड़ा काम हो गया शाम को, क्योंकि इतनी गर्मी रहती है ना कि परेशान हो जाओ। तो मतलब हम लोगों, हम लोग ऐसे ही करते हैं, पूरा खाना बना लेते हैं, आँगन में साइड में रख देते हैं और किचन पूरा साफ़ कर लेते हैं, फिर पूरा बर्तन साफ़ करके नहा लेते हैं। फिर जब सब लोग खाते हैं उतना बर्तन निकलता है, फिर बाद में धुल लेते हैं। तो मतलब ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम नहीं होती है, एक साथ पूरा नहीं करना पड़ता है। तो ऐसे मतलब हमेशा ही ऐसे ही करते हैं। और good morning my YouTube family. तो फिर हो गया था सुबह और फिर मैं लग गई थी अपने लड्डू गोपाल में। तो यहाँ मेरे लड्डू गोपाल अभी तक सो रहे थे, तो मैं पार्वती मैया को, लड्डू गोपाल को, दोनों लोगों को नहला दूँगी। और लड्डू गोपाल के लिए मम्मी लेके आई हैं कपड़ा, मथुरा वृंदावन गई थी मम्मी, तो लड्डू गोपाल के लिए, दोनों लड्डू गोपाल के लिए मेरे कपड़े लेके आई हैं, बड़ा प्यारा प्यारा लेके आई हैं। मैं दिखाऊंगी, अभी वो वाला नहीं पहनाए हैं, वो वाला जिस दिन पहनाएंगे आप लोगों को दिखाएंगे, पर बहुत प्यारा है। मम्मी गई थी, बालाजी गई थी, वैसे मथुरा वृंदावन भी गई थी, तो वहीं से लेके आई हैं। तो बहुत अच्छा लग रहा था वो वाला कपड़ा। तो मैं सभी भगवान को फूल चढ़ा दूँगी। और मतलब वैसे इस टाइम पे तो फूल कुछ ज़्यादा ही रहता है, क्योंकि बरसात का मौसम है ना, तो सब जगह हरे भरे रहते हैं, तो फिर प्रॉब्लम नहीं होती है। और फिर बच्चों को जाना था स्कूल, मैं आ गई थी यहाँ, तो मैं बनाऊँगी थोड़ी सी, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा कसूरी मेथी और थोड़ा सा जीरा ऐड करके मैं बनाऊँगी बच्चों के लिए पूड़ी, क्योंकि मेरे बच्चों को ऐसी पूड़ी बहुत पसंद है। ऐसा पूड़ी बना दो ना, फिर सब्ज़ी बनाओ या ना बनाओ, बच्चे वैसे ही खा लेते हैं। लेकिन फिर भी थोड़ा सब्ज़ी बना लिए हैं, क्योंकि मतलब ऐसे ठंडा हो जाता है, ऐसे खाओ ना, गर्म रहे थोड़ा चाय रहे तो अच्छा लगता है, फिर ठंडा हो जाता है तो फिर सब्ज़ी के साथ खाओ तब भी अच्छा लगता है। गरम गरम रहे तो ऐसे भी खा लो। तो मैं जल्दी जल्दी से आटे गूँथ लूँगी और ज़्यादा कुछ सूट नहीं किए थे क्योंकि सुबह बहुत लेट हो रहा था। और फिर मैं जल्दी जल्दी से बना लूँगी पूड़ी, क्योंकि अभी बच्चे मेरे दोनों सो रहे हैं, कोई भी नहीं उठे हैं। अभी जाएंगे फिर उनको उठाएंगे और रिक्वेस्ट करना पड़ेगा ब्रश करने के लिए, तब जाके कहीं ज़िद उनका पूरा होगा, तब मन करेगा तो जल्दी चलो। अगर कभी-कभी खुशी रहता है ना तो बड़े प्यार से चला जाता है।
अब ना जाते जाते उसकी भी आदत हो गई है, ज़्यादा नहीं रोता है, लेकिन फिर भी जिसकी, जिनकी आदत हो गई ना रोने की, वो सुबह रोएँगे तो <laughs> रोएँगे पक्का। तो मैं जल्दी जल्दी से पूड़ी बना लूँगी, आप लोग इसे ब्लॉग में बने रहिएगा और मेरा ब्लॉग कैसा लगता है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। <laughs> और यहाँ मानस को देख सकते हो आप सब, इतना सोया है ना कि आँख पूरा मतलब देख सकते हो फूला फूला है, लेकिन फिर भी मस्ती में लगा है और यहाँ किसी तरीके से खिला रहे थे उसको, अभी कंघी भी नहीं किए थे।